गुरु भगवान के शुक्राने हैं। सफलता के नियम में पहले हमने कुछ पॉइंट्स लिए थे, बस खाली मैं उनको रिवाइज कर रहा हूँ। पहला है हार्ड वर्क, दूसरा है डिसिप्लिन, अनुशासन। इसमें self control of thoughts, self का कंट्रोल है, विचारों का कंट्रोल है, एक्शंस का कंट्रोल है और कैरेक्टर को साफ रखना है। ये डिसिप्लिन के अंतर्गत आता है। अनुशासन हमारे चरित्र को साफ रखता है। A leader has a character which is as clean as a hound's teeth. एक परिभाषा है। एक लीडर वो है जिसका कैरेक्टर इतना साफ है कि जो एक हाउंड, एक जानवर होता है, उसके बड़े-बड़े दांत होते हैं दो आगे, वो ऐसे स्पार्कल करते हैं, अगर लाइट डालो तो चमकते हैं। तो ऐसे एक लीडर, बढ़िया लीडर वो है जिसका कैरेक्टर चमकता है। देखिए, छोटे-मोटे दोष तो अब सब में थोड़ा बहुत, अगर एक प्रैक्टिकल बात करें तो आप किसी बढ़िया से बढ़िया लीडर में भी दोष देखना चाहो तो आपको दिख जाएंगे, लेकिन उन दोषों से फर्क नहीं पड़ता उसके चरित्र पर। चरित्र एक सामूहिक चीज़ है, एक बड़ी चीज़ है, और जो सर्व के हित में लगा है उसके छोटे मोटी बातों, ये तो ऐसे बोल जाते हैं, ये तो ऐसे कर जाते हैं, ये तो, ये कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई ध्यान नहीं देता। आप हमारे भला करने में लगे हो, आप महान हो, बस। निजी जीवन में आपके कुछ गलतियां हैं, कुछ छोटी मोटी बातें हैं, वो कोई ध्यान नहीं देता। पर परिभाषा ये है कि उसका चरित्र साफ चमकना चाहिए, एक भी गलती उसके चरित्र में नहीं होती। ऐसे, ऐसे परिभाषा है। प्रैक्टिकल में थोड़ा बहुत हो जो भी। फिर तीसरा है सेल्फ बिलीफ, मैं कर सकता हूँ। आपको तरक्की करनी है, उन्नति करनी है, सफलता प्राप्त करनी है, आपके अंदर एक, एक डिटर्मिनेशन होना चाहिए, पक्का भाव होना चाहिए, मैं कर सकता हूँ, सेल्फ बिलीफ। इसके साथ आता है सेल्फ कंट्रोल। मैं कर सकता हूं, सही जगह पर लगाना है, गलत जगह पर नहीं। कोई गलत काम के लिए कहे मैं कर सकता हूं, इसलिए इन्होंने सेल्फ बिलीफ के साथ सेल्फ कंट्रोल भी कहा है, डिसिप्लिन भी कहा है, आत्मानुशासन। अनुशासित रहो, ईमानदार बनो, कायदे से रहो, सच्चे, सच्चे इंसान बनो। बेईमान, झूठा, चालाक नहीं चलेगा। चौथा है ऑब्सेशन, जुनून। जुनून चाहिए।
लगन, शौक। अम्मा जी को जैसे हम बताते हैं, ज्ञान का इतना जुनून था कि उन्होंने 10-12 साल में अपना काम पूरा कर लिया और सत्संग भी बना दिया। इतना जुनून था उनको। दिन रात काम करते हैं ये लोग, नींद आती है तो सो जाते हैं, नींद खुल जाती है तो उठ जाते हैं, पड़े नहीं रहते, बार बार नहीं सोते रहते, नींद खुली फिर सो गए, नींद खुली फिर सो गए, ये नहीं होता इनके जीवन में। नींद खुल गई, हो गया, चलो काम से लगो। दिन रात काम करते हैं, ऑब्सेशन होता है इनको। पांचवा पेशेंस, धैर्य भी होता है। आम की गुठली से एक दिन में फल नहीं निकलता, बो दो तो बोने के बाद चार पाँच साल छः साल वेट करना पड़ता है। तरह तरह की बीज होते हैं, कोई कोई तुरंत निकल आते हैं, जल्दी फूल आ जाते हैं, किन्हीं पे जल्दी फल आ जाते हैं, अलग अलग। जैसे बताते हैं आपको कि जो अखरोट का बीज है बोने के बाद में, अखरोट का वृक्ष बनने के बाद में सौ साल लगते हैं फल आने में। सब तरह के तो धैर्य होता है इनके जीवन में, हो जाएगा, कोई बात नहीं। जब कोई बच्चा किसी सिलेक्शन में नहीं आ पाता तो उसके माँ बाप क्या कहते हैं, बेटा नहीं नहीं हिम्मत मत हारना, अगले चांस में फिर फिर कोशिश करो, हो जाएगा तुम्हारा, ऐसे बोलते हैं उसको। बहुत सारे बच्चे जुनून लेके चलते, पहली बार में हमारा हो जाएगा। जो इधर शरीर से बेटा है उसको आईआईटी में आने का मन था, पहले अटेम्प्ट में किन्हीं कारणों वो नहीं आ पाया, वो इतना दुखी हुआ, बहुत रोया और मेरी तरफ देख के कहता है मैं आपकी वजह से नहीं आ पाया। बच्चे हैं, दुख में आकर परेशानी में आकर कुछ भी बोल जाए, मैंने ध्यान नहीं दिया क्योंकि मैं वहाँ कहीं भी नहीं था पिक्चर में। उसके बाद उसने तैयारी फिर से शुरू करी और अगले साल वो आ गया। मैं उसके साथ था हमेशा। पर कहीं होता है कोई बच्चा नहीं आ पाया पहली बार में, दूसरे अटेम्प्ट में आ गया। आईआईटी में आना भी अपने आप में एक बड़ी चीज़ थी उस समय, सन 2000 के आसपास की बात है। अब तो बहुत सारे आईआईटी हो गए, ये नई सरकार ने बहुत सारे आईआईटी बना दिए, फिर भी फिर भी टफ तो है ही, पर उस समय में बहुत टफ था क्योंकि केवल पाँच आईआईटी थे भारत में। छठा बन चुका था गुवाहाटी का, छः मान लीजिए, छः छः आईआईटी थे केवल पूरे भारत में, और लाखों बच्चा बैठता था। पर एक ऑब्सेशन होता है, एक जुनून होता है ऐसे बच्चों में, करना है तो करना है। हैव अ विजन, एक गोल सामने बहुत ज़रूरी है, लक्ष्य।
इग्नोर द नेसेयर्स, जो ये कहते हैं तुम नहीं कर सकते उनको इग्नोर करो। फिर दोबारा आता है हार्ड वर्क, मेहनत। फिर आता है do not have plan B. ये नहीं हुआ तो मैं ये कर लूँगा, ये नहीं हुआ तो मैं ये कर लूँगा, नहीं, ऐसे मन में मत रखो। अब वो ठीक है, उस समय जैसा होगा देखा जाएगा, उस समय जैसा होगा देखा जाएगा। मानो कोई बढ़िया ऑप्शन मिल रहा है तो उसको छोड़ेंगे नहीं। प्लान बी का मतलब यह है कि अपने माइंड में मत रखो कि ये नहीं होगा तो मैं ये नहीं, तो फिर नहीं कर पाओगे। लक्ष्य तो निर्धारित होना चाहिए पक्का। जब वहाँ आईआईटी के उसमें गए जहाँ काउंसलिंग, तो सेलेक्ट करना होता है कि आप कहाँ जाना चाहोगे, तो मद्रास मिल रहा था, गुवाहाटी मिल रहा था, दिल्ली मिल रहा था। मैंने कहा बेटा मद्रास और गुवाहाटी तो बहुत दूर हैं, तो दिल्ली का कोई सब्जेक्ट ले लो। तो मेरी वजह से उसको नंबर टू पे सेटल करना पड़ा। एक जगह कंप्यूटर मिल रहा था, कंप्यूटर छोड़ के नंबर टू पर आ गया वो कि दिल्ली में पढ़ लेते हैं। तो ऐसे होता है, ये प्लान बी में नहीं आएगा। ये फैमिली कंडीशंस भी होती हैं, कुछ अपना भाव भी होता है, कुछ एक प्रेम होता है। कोई बात नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आई I T तो आई I T दिल्ली से आई I T कर ली। इसको प्लान बी नहीं कहते, इसको ये कहते हैं कि जैसे आप अब क्या करें, कुछ सर्कमस्टेंसेस ऐसी हैं तो उसमें हम ऐसे ऑप्शन चूज़ कर लेते हैं। फिर आता है don't be afraid of failures. क्या होगा अगर हम फेल हो जाएँगे, क्या होगा, ओहो, डरो नहीं। रुकावटें, बाधाएँ, दिक्कतें सबके जीवन में आती हैं और सब लोग उसको पार करते हैं। कीप ग्रोइंग, लगातार काम में न्यू इनोवेशंस लाते रहो, करते रहो, लगे रहो, बढ़ते जाओ। उसके बाद आते हैं लीडरशिप क्वालिटीज़ को समझना है, वो हम लोग आगे पूरा एक चैप्टर है फिर लेंगे। फिर आता है ask why I am doing this, मैं क्यों कर रहा हूँ। बिजनेस कर रहे हो, जॉब कर रहे हो, आप जो भी कर रहे हो क्यों कर रहे हो, ये प्रश्न है। इसी करने में आता है habit of doing more than paid for, जितने पैसे मिलते हैं क्या उससे ज़्यादा काम करने को आप तैयार हो? तो आप रुक नहीं पाओगे, फिर फिर आप बढ़ने से रुक नहीं पाओगे। लोग आपको तलाश करेंगे, ढूंढेंगे कहाँ है वो। काम ज़्यादा करता है, पैसे कम लेता है। फिर आता है join a group of like minded people, अपने जैसे लोगों को तलाश करके एक टीम बनाओ, काम आसान हो जाएगा। कभी एक बच्चा अकेला पढ़ता है उसको ज़्यादा अच्छा लगता है, कभी दो बच्चे पढ़ते हैं साथ में उनको ज़्यादा अच्छा लगता है, कभी चार बच्चे अपनी टीम बना लेते हैं पढ़ते हैं उनको और ज़्यादा अच्छा लगता है कि कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करना है तो कोई ना कोई बता देगा।
पर ये समय समय की बात होती है, कभी अकेले पढ़ना होता है, कभी चार के साथ पढ़ना होता है, कभी लाइब्रेरी में पढ़ना होता है, कभी अपने घर में पढ़ना होता है। हमारे देश के तो राजनेता कुछ ऐसे हुए, विचारक ऐसे हुए जो स्ट्रीट लाइट्स, म्युनिसिपैलिटी की लाइट्स के नीचे बैठकर पढ़ कर के उन्होंने अपनी डिग्री हासिल करी है। ऐसे हमारे भारत के नेता लोग हुए हैं। उसके बाद आता है इमेजिनेशन एंड एंथुजियाज्म। आपका एक सपना, आपका, आपकी एक चाहत, आपकी एक इमेजिनेशन और एंथुजियाज्म, आपकी लगन, आपका जोश, उत्साह। उसके बाद आता है हैविंग अ प्लीजिंग पर्सनैलिटी। आपकी पर्सनैलिटी का क्या तात्पर्य है? आप बड़े बन ठन के पूरा मेकअप करके चलते हो, वो कोई पर्सनैलिटी काउंट नहीं करती। जो अच्छे शब्दों में अगर बोलें तो एक पर्सनैलिटी होती है एक व्यक्ति की, एक व्यक्तित्व होता है जो, जो काम करता है और काम कराता है और राइज करता चला जाता है। कोई आपकी पार्टी शार्टी में कोई आया और बड़ी बढ़िया पर्सनैलिटी आपको लगी उसकी देखकर, ये कोई पर्सनैलिटी काउंट नहीं करती, ज़्यादा मायने नहीं रखती। आगे का जीवन काउंट करता है। कपड़े सिंपल, ईटिंग हैबिट्स सिंपल, जिस समय जो मिले खा लो, क्योंकि उसका कंसेप्ट होता है आगे जाने का, ऊंचाइयों तक जाने का, खाने का नहीं होता कंसेप्ट। खाना तो एक जीवन जीने के लिए एक, एक माध्यम है। भाई खाओगे नहीं तो कैसे चलोगे, तो ठीक से खाओ। तीन टाइम का भोजन करना है तो तीन टाइम खाकर, उतना खाकर के अपना काम करने में आलस्य ना आए, दिक्कत ना हो। हमको रोकता कौन है बढ़ने में? आलस्य, प्रमाद, निद्रा, तमोगुण, अधिक भोजन, तामसी भोजन, गलत कंपनी, डिस्ट्रैक्शंस, तरह तरह के आजकल के प्रबोल प्रलोभन, वीडियो गेम्स, कंप्यूटर गेम्स, पता नहीं क्या क्या इस समय आ रहा है इंटरनेट पे। कुछ लोग कभी बताते हैं तो मैं तो आश्चर्यचकित रह जाता हूँ क्या क्या आ रहा है ये सब। इतना डिस्ट्रैक्शन है। इंटरनेट का यूज़ केवल अपने हित के लिए करना चाहिए, बस। ये अगर मैंने निश्चय बना लिया तो बस। गूगल पर जब भी डालता हूँ सर्च करने के लिए तो मैं वर्ड्स डालता हूँ जिनके मीनिंग्स देखता हूँ, क्योंकि मुझे आपको इंग्लिश से हिंदी करके बताना होता है। अधिकतर किताबें इंग्लिश में होती हैं, उनकी हिंदी कर करके मुझे बताना होता है, तो मैं वर्ड्स को डाल डाल कर, हिंदी निकाल निकाल कर, वहाँ लिख कर, ये नोट सब रहते हैं, बनते रहते हैं। ये आपके लिए। टॉक सिंपली, सच बोलो, और ठीक से बोलो, सिंपल टॉकिंग, फ्लावरी लैंग्वेज, बड़ी बड़ी बातें करना, एक ऐसे शब्द निकाल निकाल के लाना कि सामने वाले को समझ ना आए, बार बार you know you know you know बोलना, ये सब गलत है। विचारक कहते हैं ऐसे कभी नहीं बोलना चाहिए। You know, आपको पता है, आपको पता है, शुरू करेंगे बात करने, आपको पता है ऐसे ऐसे ऐसे, भाई मेरे को नहीं पता, अब मैं कैसे कहूँ मेरे को नहीं पता, तो आप तो मेरी बुद्धि को चैलेंज कर रहे हो ना, आपको पता है। कुछ लोग ऐसी बात करते, पता है पता है, अरे भाई पता है क्या होता है, सीधी बात करो ना, पता है क्या होता है। चैलेंज करते हैं वो, जैसे मेरे को, आपको पता है भैया, अब मेरे को सब कुछ तो नहीं पता, नॉलेज तो था है, कहाँ तक मैं पता करूँगा, तो अब मैं कैसे कहूँ उनसे मुझे नहीं पता। अब उसको पता है नहीं पता है ये भी नहीं पता है। फिर आता है कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन इंप्रूव करता है मेडिटेशन से। ध्यान, एक होता है चलित ध्यान। हमारे यहाँ सब गुरु ने हमको चलित ध्यान बताया। क्या? चलते फिरते ध्यान। देखो मेरा लक्ष्य मुझे मालूम है, है ना। मान लीजिए मैं सत्संग में लग गया, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, आपकी अपनी बात है, हर एक की अलग बात है, मैं अपनी बात उदाहरण दे रहा हूँ, उदाहरण से बात समझ में आती है। मैं सत्संग में लगा तो मेरा दिन रात यही काम होता था कि मैं सत्संग की किताबें पढ़ता था, सत्संग के नोट्स बनाता था, गुरुजी की वाणी सुनता था, वाणी के नोट्स बनाता था, गीता के नोट्स बनाता था, और भी जो किताबें मिलती थीं हमारे हमारे संतों की, स्वामी विवेकानंद की, स्वामी रामतीर्थ की, आज याद नहीं है मुझे, अब चालीस साल हो गए उन बातों को, तब जो भी किताबें इस तरह की मिलती थी मैं उनके नोट्स बनाता था, पढ़ा करता था। जब जब समय मिलता मैं पढ़ता रहता था। जो मेरा कारोबार था वहाँ पर भी बैठकर मैं पढ़ता रहता था, वाणी लिखता रहता था, वाणी हम पोस्ट करते थे हर हफ्ते। तो मेरा आमदनी नहीं थी ज़्यादा, लेकिन जितनी आमदनी होती थी उसको मैं एनवलप्स खरीदने में, वाणी लिखने में, फोटोस्टेट कराने में, इस सब में मेरा वो दिन का पूरा जो पैसा मैंने कमाया होता था वो खर्च हो जाता था। कंसंट्रेशन क्या है? अपने लक्ष्य की ओर ध्यान, यही कंसंट्रेशन है, यही मेडिटेशन है। जो भगवान को चाहते हैं वो भगवान का ध्यान करते हैं, जो संसार में कुछ करना चाहते हैं वो उसका ध्यान करते हैं, हर समय उसी में लगे रहते हैं। मेरे को मेरा ये लक्ष्य है, बस। देखिए मन भटकेगा, कंसंट्रेशन नहीं है। मन इधर उधर जाएगा, वो क्या कह रहा है, वो क्या कह रही है, ये सब हमारा काम नहीं है सुनने का। हाँ, मुझे याद आ गया, एक मेरी बुआ जी के लड़के थे, मेरी बुआ जी के पांच लड़के थे, पांचों सिविल सर्विसेज में यूपीएससी में सेलेक्टेड, पांचों, एक आईआरएस इंडियन रेलवे सर्विसेज में, एक आईएएस डीएम थे, अलीगढ़ के तो नहीं बने वो डीएम, पर मेरठ के और गाज़ियाबाद के और कई जगह के डीएम रहे वो, बड़े बड़े शहरों के, और बाद में सेक्रेटरी हो गए गवर्नमेंट के।
और एमडी उन्होंने गवर्नमेंट की तरफ से फिर ये जो इनके जितने कॉरपोरेशंस होते हैं, कॉरपोरेट मिल्स होती हैं, इनके एमडी बना दिए जाते हैं ये लोग, वो एमडी रहे। एक बार मुझे नौकरी चाहिए थी, मैं उनके पास पहुंच गया, उन्होंने मेरी नौकरी सैंक्शन कर दी, मेरी नौकरी लग गई। तीन साल मैंने वहाँ काम किया। वो आईएएस थे। एक आईएफएस में गए, इंडियन फॉरेन सर्विस में, जगह जगह उनकी पोस्टिंग और होती रहती थी, पूरे वर्ल्ड में घूमे वो। और एक रेलवेज़ में, एक आईएएस, एक फॉरेन सर्विस में, और एक का मुझे नहीं याद आ रहा, वो शायद फाइनेंस डिपार्टमेंट में थे, गए थे आईएफएस, इंडियन फाइनेंस सर्विसेज में, तो उसमें कुछ बने थे वो। तो ये लोग पांचों के पांचों बच्चे टॉप पोस्ट पर, और एक मलेशिया में, फिलीपींस में शायद ADB, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, उसके टॉप लेवल पर थे। बहुत बड़ा बैंक माना जाता है वो एशिया का, पूरे एशिया में बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ को फाइनेंस करते हैं वो लोग। तो कंसंट्रेशन चाहिए। मेडिटेशन क्या है, वहाँ अपनी अपने लक्ष्य की ओर ध्यान उनका बना ही रहता है। उनका खाना, उनका सोना, उनका जागना, उनका उठना बैठना, उनका चलना फिरना, उनका लक्ष्य उनके सामने रहता है। इसको कहते हैं जुनून, जबरदस्त, जैसे अम्मा जी का भगवान के लिए। फिर आता है हैंडलिंग फेलियर्स। देखिए एक उदाहरण मैंने आपको लिया था, फिर आपके सामने रख दूं। एक एमबीए के स्टूडेंट के आगे एक प्रॉब्लम रखी गई, वो सिलेक्शन जो कमेटी होती है, उन्होंने बोला देखो भैया तुम एमबीए कर चुके हो, हम तो हमारी कंपनी में तुमने अप्लाई किया है, हम अपनी कंपनी की एक प्रॉब्लम बताते हैं तुमको, उसको तुम कैसे सॉल्व करोगे। रात का टाइम है, तुम फैक्ट्री में तुम आए हुए हो और वहाँ पर एक ट्रक की लोडिंग होनी है, एक ट्रक उधर आया हुआ है, दूसरी तरफ उसकी अनलोडिंग होनी है, दो। तीसरा, तुम्हारे घर से कॉल आता है, तुम्हारा बच्चा एकदम से बीमार हो गया, तुम्हारी वाइफ कह रही है तुरंत आ जाओ, इसको दिखाने के लिए डॉक्टर को ले चलना है। चौथा, तुम्हारे एक दोस्त का फ़ोन आता है, उसकी एक बहुत महंगी घड़ी कहीं खो गई है और वो ढूंढने के लिए तुमको बुला रहा है, भैया वो जो दोस्त को, फ्रेंड तुम इमीडिएटली आ जाओ, तुरंत आ जाओ। पांचवा एक बड़ा और कारण, फैक्ट्री के एक तरफ की दीवार कुछ चोरों ने तोड़ दी है और वो अंदर घुसने का प्रयास कर रहे हैं माल चोरी करने के लिए, उधर स्टोर है, क्या करोगे अब तुम? और लड़का बौखला गया। ऐसी प्रॉब्लम्स, तो क्या हैंडलिंग फेलियर्स, हैंडलिंग प्रॉब्लम्स, दुनिया में कुछ भी प्रॉब्लम कभी आ जाती है तो ये सब जो होते हैं जुनून वाले लोग, ये घबराते नहीं हैं, ये टूट नहीं जाते, मेहनत में लग जाते हैं, काम में लग जाते हैं। क्या पहले करना है ये आपको चूज़ करना पड़ेगा, वो तो हालात सिचुएशंस बताएंगी कि पहले आपको क्या करना है।
आपका डिसीजन होगा अपना। वहाँ कोई लिखित में डिसीजन नहीं है उनका कि तुम पहले ये करोगे ये करोगे। वो उनसे पूछते हैं तुम क्या करोगे पहले, तुम बताओ। वो लड़का अपनी इमेजिनेशन से बताता है कि मैं पहले ये करूँगा। कोई कहता है मैं पहले अपने बच्चे के लिए जाऊँगा। कोई कहता है मैं अपने एक और दूसरे दोस्त को भेज दूंगा वहाँ अपनी वाइफ के पास कि ज़रा तुम मेरे बच्चे को तुरंत डॉक्टर को दिखा के लाओ। उस दोस्त को बोलता हूँ मैं आ रहा हूँ, देखता हूँ, नहीं तो एक और दोस्त को फ़ोन करता हूँ, वो आएगा तुम्हारी हेल्प करने। उधर फैक्ट्री पर पहुँचकर जल्दी से गार्ड्स को तैनात कर देता है कि तुम देखो इधर, ध्यान दो, उधर अनलोडिंग चल रही है, वर्कर्स को सौंप रखा है, इधर लोडिंग चल रही है, वर्कर्स को सौंप रखा है। कुछ भी करके वो मैनेज करता है, वो बढ़िया मैनेजर बनता है। हैंडलिंग फेलियर्स, हैंडलिंग प्रॉब्लम्स। फिर आता है टॉलरेंस, सहनशीलता। सहनशीलता की जहां आवश्यकता हो वहां जल्दबाजी या मुंह फट होना नहीं चलता। मन में जो आया बोल दिया, नहीं वो बोल रहा था तो मैं ना बोलूं क्या, रिएक्शन, एक्शन का रिएक्शन नहीं, टॉलरेंस में ये नहीं आता है। टॉलरेंस में सहनशीलता है। बहुत सारी जगह हमको सहन कर जाना होता है। कुछ जगह हम रिएक्ट कर सकते हैं, थोड़ा सा कर सकते हैं, आवाज़ उठा सकते हैं। कोई गलती हो रही है, कोई गलत काम होता है, हो रहा होता है तो उसको रोक सकते हैं। एक शहर में आज ही क्या हुआ, एक फ़ोन आया, हमारे शहर में सत्संग होता है तो हमारा लेडीज़ का होता था, हम करीब 40-45 लेडीज़ आते हैं, तो 3-4 जेंट्स ने भी बोला हम भी आ जाया करें क्या सत्संग में। तो आपसे पूछा नहीं और हमने अलाउ कर दिया। अब वो लोग डिस्टर्ब करते हैं हमको, वो बातें करने लगते हैं आपस में, हम कुछ कहते हैं तो वो नाराज़गी शो करते हैं और आंखें दिखाते हैं। अब हम क्या करें? मैंने बोला आपने पहले क्यों नहीं, आपने किससे पूछकर जेंट्स को अलाउ करा? हमारे यहाँ जेंट्स का सत्संग अलग होता है, हमारे सत्संग में लेडीज़ का सत्संग अलग होता है, दोनों के अलग अलग होते हैं। वो अगर 4-5 हैं तो एक जना उनमें वक्ता बन जाए, 3 श्रोता बन जाए, कभी एक वक्ता बन जाए, बाकी 3 श्रोता बन जाए। ब्रह्मा जी के 4 पुत्र हुए शुरू में, सनक, सनातन, सनत कुमार, सनंदन। चारों ने कहा हम तो सन्यासी होकर जा रहे हैं, हम संसार नहीं बसाएंगे। ब्रह्मा जी ने कहा जाओ तुम। अब वो चारों आज निराकार रूप से हमारे, हमारे यूनिवर्स में सत्संग करते रहते हैं। आज भी वो चारों निराकार रूप से मौजूद हैं। एक करता है सत्संग, बोलता है, 3 सुनते हैं। फिर एक बोलता है, बाकी 3 सुनते हैं। सत्संग करने के लिए बहुत लोग नहीं चाहिए। आपके जैसे भगवान को चाहने वाले, गुरु के प्रेमी, 4-5 बच्चे इकट्ठे हो जाइए, 4-5 लोग इकट्ठे हो जाइए, आपका सत्संग शुरू हो गया बस।
कब बढ़ेगा क्या होगा कुछ मत सोचो, आप सत्संग करो। तो टॉलरेंस, सहनशीलता। लोग कुछ कुछ कहते हैं, हमारे बारे में कुछ कहते हैं, हंसी मजाक बनाते हैं हमारा, कोई नहीं, सहनशीलता। उसके बाद आता है कीप रीडिंग गुड बुक्स। अच्छी किताबें पढ़ते रहो। अच्छी किताबें कौन सी? जो आपको सन्मार्ग पे लगाएं, अच्छी तरफ ले जाएं, आपको मेहनती बनाएं, आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें, आपको होशियार बनाएं, आपको समझदार बनाएं, आपको एक नेक इंसान बनाएं, आपकी नॉलेज को बढ़ाएं, आपको खुशी दिलाएं, आपको मन की शांति दें, आपको आगे बढ़ाने में सहायक हों। इतनी नॉलेज हो कि आप एक अच्छा इंसान बने, एक इंटेग्रिटी वाला पर्सन। हर डिपार्टमेंट में क्या होता है वो छोड़ दीजिए, पर जब सिलेक्शन करते हैं बोर्ड के मेंबर्स तो इंटेग्रिटी चेक करते हैं, बच्चा सच बोल रहा है, जितना भी जानता है, कुछ नहीं जानता वो कह देता है सॉरी सर मुझे इसका नहीं मालूम। जितना भी वो जानता है सच बोलता है, ये वो चेक करते हैं। वफादार है, सिंसियर है, लॉयल है, ऑनेस्ट है, ये सब इंटेग्रिटी में आते हैं। कीप रीडिंग गुड बुक्स, अच्छी किताबों से आप दिन प्रतिदिन होशियार होते जाते हो। रीडिंग मेक it a man, एक कहावत है, इंसान बनता है आदमी पढ़ने से, पढ़े लिखे होने से कुछ नहीं होता, पढ़ते लिखते रहना चाहिए। फिर आगे आता है डोंट कंप्लेन, शिकायतें मत करो। शिकायतें वो करते हैं जो बहाना बनाकर दूसरे पर डाल देते हैं चीज़ें। डोंट कंप्लेन, फाइंड सॉल्यूशन, जवाब ढूंढो, उत्तर ढूंढो, तरीका ढूंढो जिससे काम हो जाए। कंप्लेन, शिकायतें मत करो, इसकी वजह से नहीं हुआ, उसके कैसे होगा ये ढूंढो। मान लीजिए आपका बिजली का बिल गलत आ गया, अब आप क्या करोगे? बिजली के डिपार्टमेंट को गालियां दोगे, इससे क्या होगा? बिजली के दफ्तर जाओ, बिल को ठीक कराओ और पे कर दो। अभी पीछे दो महीने पहले हमारे एक बिजली का बिल गलत आ गया, तो अब उसमें हम पे करना चाह रहे थे इंटरनेट पर, जो उनकी साइट है वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा था, उसमें कुछ फॉल्ट है। दफ्तर भेजा एक आदमी को, बोले हाँ कुछ गलती हो गई है इसमें, ठीक कराते हैं। बोले आप दो दिन के अंदर पे कर देना, नहीं अब बिजली कनेक्शन कट जाएगा। आप बताइए हमारी क्या गलती है? गलती उनकी है और कह रहे हैं बिजली कनेक्शन कट जाएगा आपका। हमने कहा भैया हम क्या कर सकते हैं? बोले कल आपका बिल ठीक हो जाना चाहिए। कल भी नहीं हुआ, परसों बोले बिजली कनेक्शन कटने की डेट आ गई और उनके यहाँ बिजली का बिल अभी ठीक ही हो रहा है। कोई नहीं, जो लगे हुए थे वो लगे हुए थे, पूरा काम हो गया, शाम तक बिजली का बिल बना, हमने पे कर दिया, बात खत्म हो गई। तो आती है प्रॉब्लम्स, फाइंड सॉल्यूशन।
उनका समाधान ढूंढो। उसके बाद है take risk to do something new, कुछ नया करने के लिए रिस्क लो। बहुत से लोग होते हैं रिस्क नहीं ले पाते बिल्कुल, नहीं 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 ऐसा हो गया तो वैसा हो गया तो। कुछ लोग होते हैं जो रिस्क लेते हैं, लेकिन रिस्क तभी लेना जब आप रेडी हो, जब आप तैयार हो रिस्क लेने के लिए। रिस्क मतलब कोई ऐसी चीज़ जिसमें शक है आपको कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे, एक आशंका है, एक प्रकार का खतरा। तो take risk to do something new but only when you are ready. आप तैयार हो तब लेना रिस्क, अगर आपके अंदर डर है तो मत लेना रिस्क। फिर है learn to find good in everything whatever is happening, जो भी हो रहा है उसमें कुछ अच्छा ही ढूंढो। भगवान के राज्य में जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। तो जो अब तक हमने लिया उसको अगर हम कंसाइज छोटा करके देखें तो सक्सेसफुल होने के लिए, एक खुशहाल जीवन जीने के लिए, एक अच्छा जीवन जीने के लिए नंबर वन है सेट क्लियर गोल्स, अपना लक्ष्य साफ हो। स्ट्रॉन्ग वर्थ एथिक्स, ईमानदारी, ऑनेस्टी, इंटेग्रिटी ये होनी चाहिए। तीसरा है कंसिस्टेंसी, लगातार लगे रहना। चौथा है डिसिप्लिन, आत्मानुशासन। पांचवा है कंटिन्यूअस परस्यूट ऑफ नॉलेज, लगातार ज्ञान अर्जन करना, लगातार पढ़ते लिखते रहना। छठा है the ability to listen, be a good listener, एक अच्छा इंसान बनो जो सबकी सुनता है और सबकी हेल्प करता है। सबकी मतलब जितनों की आप कर सकते हो। फिर आता है सातवां attitude, I will never quit, हारने वाला नहीं हूं मैं, झुकेगा नहीं। पुष्पा कोई फ्लावर नहीं होता, फायर होता है, झुकेगा नहीं। I will never quit, हारेगा नहीं। अपन को हारने का नहीं है, अपन को जीतने का है। ये उसका एटीट्यूड होता है। फिर है having a purpose in life, eighth है having a purpose in life, जीवन का एक लक्ष्य होना चाहिए, मेरा जीवन किस लिए। दो बातें हो सकती हैं इसमें, एक तो दुनिया में महान बनने के लिए, कुछ करने के लिए, किसी एक लक्ष्य के लिए, किसी एक लक्ष्य के लिए जो हमने चुना है, वो कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। एक ठेले वाले का लक्ष्य है शाम तक मुझे सौ चीज़ें अपनी बेच लेनी है, वो सौ चीज़ें बेच लेता है, वो एक सक्सेसफुल पर्सन बन जाता है और खुशी-खुशी घर जाता है।
हर व्यक्ति का अपना एक लक्ष्य होता है, आप ध्यान दीजिएगा, आप मत सोचिएगा वो और वो और वो, उसने ये किया उसने किया, छोड़ दीजिए, भूल जाइए। आपका क्या लक्ष्य है वो आप फॉलो करो, दूसरों की तरफ मत देखो। Have a purpose in life. मेरा लक्ष्य भगवान की तरफ चलने का है, मैं उधर चल रहा हूँ, बस। आपसे और मेरे से कोई कंपैरिजन नहीं है। जिसको जहाँ जाना है वो उसके लिए लक्ष्य है, उसको प्राप्त करे। फिर आता है हार्ड वर्क, मेहनत। सुबह से रात तक काम में बिजी रहना, लक्ष्य की तरफ। हाँ, आप टेलीफोन में लगे हो बेकार के लिए, व्हाट्सएप पे लगे हो बेकार के लिए, बेकार के लिए, देखो एक तो काम के लिए लगते हैं, ज़रूरी बातें होती हैं। ये आपका माइंड आपकी चॉइस है, आपका माइंड आपकी चॉइस है। आप टाइम वेस्ट करते हो या टाइम यूटिलाइज करते हो। काम किया, झट रख दिया साइड में, काम की चीज़ देखी, खुलते तो उसमें पचासियों चीज़ें हैं। आपको क्या देखना है, आपको क्या चाहिए, आपको क्लियर होना चाहिए। हाँ, जिसको राइज करना है उसको क्लियर होता है कि मुझे ये चाहिए, ये करना है, वो टाइम वेस्ट नहीं करता, प्रमाद नहीं होता उसके जीवन में। प्रमाद क्या है? करने चले थे कुछ, लग गए कुछ और करने। मैंने कहा एक साधक से, मेरे लिए पानी ले आओ एक गिलास। साधक गया किचन में और अभी तक लौटा ही नहीं है। क्यों? वहाँ कुछ और काम चल रहा था, उसमें लग गया। मैंने पानी मांगा, वो भूल गया। इसको प्रमाद कहते हैं। हम, मेरा लक्ष्य भगवान की तरफ चलने का है और मैं लग जाऊं TV, TV games, video games खेलने में, कंप्यूटर गेम्स खेलने में, ये क्या है? प्रमाद है। मेरा लक्ष्य मेरे सामने क्लियर रहना चाहिए हर समय, हार्ड वर्क। और फिर एक तो कॉमन बात आती है, आप जहाँ भी हो, जो भी हो, जो भी करते हो, दूसरों के बारे में भी सोचना चाहिए कि हम उनके लिए क्या कर सकते हैं। ये एक साइड में बात रहती है, हम किसी की हेल्प कर सकते हैं, कर पाते हैं, हो जाती है, हेल्प कर लेते हैं, बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड। ये एक साइड बाय साइड हमारा एक वो है, एक हमको बढ़ाने वाला, सबकी दुआएं लेना है। हो सके तो सुख दो, किसी को दुख मत दो। सबकी दुआएं जब हमारे साथ होती हैं तो हमारी मंजिल आसान हो जाती है। आसान है। गुरु भगवान के अनंत अनंत शुक्राने हैं।